नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव के साथ vaccination अभियान भी जारी है। हालांकि इस vaccination अभियान को तीन चरणों में बांटा गया था। पहले फ्रंटलाइन वर्कर्स को vaccine लगाया जा रहा है और उसके बाद 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को vaccine लगाया जाएगा। उसके बाद 50 साल से कम उम्र के लोगों को vaccine दिया जाएगा। हालांकि अब फ्रंटलाइन वर्कर्स को vaccine अभियान जो है उनका अब पूरा होने वाला है लगभग। अब 1 मार्च से 50 साल से ज़्यादा के लोगों को vaccine दिया जाएगा। हालांकि अब केंद्र सरकार ने एज ग्रुप में बदलाव कर दिया है। अब 50 नहीं यानी कि 60 साल से ज़्यादा के लोगों को vaccine लगाया जाएगा। हालांकि इस दूसरे चरण में 45 साल से ज़्यादा लोगों को भी vaccine लगाया जाएगा, यानी कि 45 साल से ज़्यादा की उम्र वाले लोगों को अगर किसी तरह की बीमारी है तो यानी उन्हें भी vaccine लगाया जाएगा। आज इसी पे हम चर्चा करेंगे और काजोल मेरे साथ मौजूद हैं। काजोल, देखिए vaccination अभियान तो लगातार जारी है, लेकिन जो देख रहे हैं वो लापरवाही लोगों की दिन पर दिन बढ़ती जा रही है।
जी।
मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और लिहाजा कई जगहों पर जो है लॉकडाउन वापस से लगने वाला है।
हम्म। बिल्कुल पारुल, देखा जाए तो कई राज्य ऐसे हैं देश के जहां पर कोरोना के जो मामले हैं उनमें इजाफा होता हुआ देखा गया है। देखिए, अभी हाल ही में ये खबर आई थी कि दिल्ली और उत्तराखंड सरकार जो है वो पूरी तरह से अलर्ट हो गई है। दिल्ली में अगर आप जाते हैं तो अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं, अगर आप महाराष्ट्र से हैं तो आपको ऐसे नॉर्मली एंट्री नहीं मिलेगी। आपको सर्टिफिकेट दिखाना होगा कि आपके पास नेगेटिव का सर्टिफिकेट है तो ये आप दिल्ली में एंट्री ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप उत्तराखंड भी जाते हैं तो उत्तराखंड अगर आप जाएंगे तो आपको जो पूरा आ, अगर हम कहें शेड्यूल जो है या पूरी प्रोसेस जो है उससे आपको गुजरना पड़ेगा, तभी आप उत्तराखंड जा सकते हैं। यानी पारुल, इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि वाकई एक बार फिर से कोरोना डरा रहा है। हालांकि आपने अभी दूसरा चरण का जिक्र किया है कि कोरोना vaccination का दूसरा चरण जल्द ही शुरू होने वाला है 1 मार्च से। ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि vaccine पर देश की जनता ने विश्वास जताया है। हालांकि कुछ लोगों ने इसका विरोध भी किया था, लेकिन ये विरोध जैसे जैसे समय आगे बीतता गया वैसे वैसे विरोध भी खत्म हो गया है। लेकिन सवाल यह है कि Corona Vaccine तो लगने जा रही है, दोबारा से दूसरा चरण तो लगने जा रहा है, लेकिन इसमें बदलाव जो किए गए हैं, पहले बताया जा रहा था कि जो 50 साल से ज्यादा उम्र के लोग हैं उन्हें vaccination लगेगा, लेकिन अब जानकारी मिल रही है कि 45 साल से जो ज्यादा उम्र के लोग हैं उनको भी लगेगा, जो 60 साल से ज्यादा उम्र के जो बुजुर्ग हैं उन्हों, उन्हें भी कोरोना की vaccine लगेगी। यानी एक बड़ा जो तबका है वो अब इस चरण में पूरा कवर अप हो जाएगा।
बिल्कुल काजोल, देखिए अगर हम पहले चरण की बात करें तो फ्रंटलाइन वर्कर्स को उस पहले चरण में 1 करोड़ से ज़्यादा फ्रंटलाइन वर्कर्स को vaccine जो है वो लगा दी गई है। अब दूसरे चरण की बात की जाए तो उसमें भी ज़्यादा यानी मतलब काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों को vaccine लगाया जाएगा।
हम्म।
लेकिन देखिए काजोल, vaccine लगाया जा रहा है, अब दूसरे चरण में भी 60 साल से पैंतालीस साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को vaccine लगा दी जाएगी और कुछ टाइम बाद ये भी आएगा कि तीसरा चरण भी vaccine का शुरू हो जाएगा। लेकिन अब भी कोरोना के मामले जो हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। हालांकि कुछ समय पिछले कुछ दिनों में मामले कम होते हुए नजर आए थे, लेकिन एक बार फिर से मामलों में तेजी देखने को मिल रही है।
हम्म।
हालांकि यूके और ब्राजील, साउथ अफ्रीका के नए स्ट्रेन भी जो हैं वो बड़ी संख्या में भारत में आ चुके हैं, उनके भी मामले जो हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
बिल्कुल पारुल, देखिए वैक, vaccine आ गई है कोरोना की, क्योंकि दो दो vaccine आई है तो जनता का विश्वास बढ़ा है, जनता ने उम्मीदें जताई हैं। लेकिन सवाल ये है कि vaccine आ गई है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार हर संबोधन में कहते हैं कि vaccine जरूर आ गई है, लेकिन हमें सावधान रहने की अब भी जरूरत है। लेकिन शायद इन बातों को नजरअंदाज किया जा रहा है और यही कारण है कि बड़े शहरों में एक बार फिर से कोरोना ने दस्तक दे दी है। कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं, कई सरकारें अभी से अलर्ट हो गई हैं। देखिए महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो पारुल, लगातार हम खबरें देख रहे हैं कि महाराष्ट्र के कई जिले ऐसे हैं जहां पर लॉकडाउन लगा है, कई ऐसे जिले हैं जहां पर रात में लॉकडाउन लगता है, कई जगह ऐसी है जहां पर कर्फ्यू भी लग गया था। यानी ये कहा जा सकता है कि हम vaccine पर तो डिपेंड हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें उतना ज्यादा लापरवाही बरतनी नहीं चाहिए जितनी ज्यादा हम बरत रहे हैं। सार्वजनिक वाहनों में लोग खुलेआम यूं ही घूम रहे हैं बिना मास्क के, भीड़भाड़ वाले इलाकों में बिना मास्क के कई लोग आपको दिख जाएंगे। देखिए चाहे वो यूपी हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे महाराष्ट्र हो, हर जगह दिखते हैं। पुलिस का डर रहता है, जब आप पुलिस दिखती है तो मास्क लगा लेते हैं, जब पुलिस नहीं होती तो मास्क हटा लेते हैं। ये लापरवाही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि लापरवाही होगी तो ये आंकड़े बढ़ते जाएंगे।
बिल्कुल काजोल, ये आंकड़े बढ़ते जाएंगे और एक बार फिर से हो सकता है कि महाराष्ट्र या फिर किसी और राज्य की तरह हो सकता है पूरे देश में कहीं दोबारा से स्थिति ऐसी ना बन जाए कि लॉकडाउन या फिर कोई और नाइट कर्फ्यू जैसे हालात बन जाए। तो देखिए, बेहद ज़रूरी है कि सावधानी बरतनी है।
हम्म
ये बिल्कुल सही है कि vaccine आ गई है, हम vaccine पे डिपेंड हैं, लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना है कि सावधानी हमें बरतनी है। हालांकि देखिए, कोरोना के लक्षण अभी भी वही हैं, नए स्ट्रेन जो आए हैं वो पहले के कोरोना से ज़्यादा संक्रामक हैं, यानी कि डॉक्टर्स भी लगातार, एम्स के डॉक्टर्स हो या तमाम डॉक्टर्स हो, वो भी लगातार चेतावनी दे रहे हैं कि अभी हमें कोरोना को हल्के में नहीं लेना है।
हम्म
हमें ये नहीं सोचना है कि vaccine कोरोना की आ गई है तो हम फ्रीली घूम सकते हैं, हम पहले जैसी लाइफ जी सकते हैं। देखिए, अब पिछले साल जो लॉकडाउन हुआ उससे काफ़ी स्थिति बदली थी देश में, यानी एक तरह से कहा जाए काजोल, जीने का जो लोगों का तरीका था वही पूरी तरह से बदल गया था। तो देखिए, अगर हम चाहते हैं कि वो तरीका जो लॉकडाउन से पहले हम जो लाइफ जीते थे वो वापस से आए, तो हमें सावधानी बरतनी जरूरी है। हालांकि हमें अपने जब vaccine हमारे उम्र के लोगों को लगे या किसी भी उम्र के लोगों को लगने का जब चरण आए हमारे vaccine लगने का, तो vaccine भी जरूर लगवाएं और सावधानी जो है वो लगातार बरतें ताकि हम इस कोरोना से जंग जो है वो जीत जाएं।
हम्म बिल्कुल, और दूसरा चरण जल्द ही शुरू होने वाला है कोरोना टीकाकरण का, तो आप तैयार रहिए। आपके घर में जो भी बुजुर्ग हैं उन्हें तैयार रखिए। हालांकि आपके पास एसएमएस के जरिए नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपको कब और कितने दिन बाद vaccine लगनी है, कौन से दिन लगनी है, किस समय लगनी है। आप उपलब्ध रहिए। जो बुजुर्ग ऐसे हैं जो खुद से चल फिर नहीं सकते हैं, परिवार के जो लोग हैं उन्हें लेकर पहुंचे वहां पर, जहां पूरा केंद्र बनाया गया है वहां पर जाइए और उनको vaccine जरूर लगवाइए, ये बेहद जरूरी है। जो वैज्ञानिक है काफ़ी कड़ी मशक्कत के बाद उन्होंने कोरोना की दो vaccine बनाई है, उस पर भरोसा कीजिए क्योंकि सरकार उस पर भरोसा कर रही है, डॉक्टर्स उस पर भरोसा कर रहे हैं, तो आपको भी भरोसा करना चाहिए। हालांकि कुछ केसेस पहले, अगर पहले चरण की हम बात करें तो सामने आए थे जिससे लोगों का विश्वास कहीं ना कहीं डगमगाया था, लेकिन उसके बाद कुछ डॉक्टर सामने आए, सरकार सामने आई, उन्होंने कहा कि नहीं, आ, ये जो वजह थी इन मौतों की वो कुछ और थी। तो ऐसे में आप आइए सामने और बुजुर्गों को भी लेकर आइए। पैंतालीस साल से अगर आपकी ज़्यादा उम्र है तो आप भी कोरोना का टीका लगवा सकते हैं। आपके पास एसएमएस आएगा तो पूरी तरह से तैयार रहिए, घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोरोना से डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सावधान रहने की ज़रूरत बिल्कुल है। सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए, तभी जो एक बार फिर से जीवन जो है जो पटरी पर से उतरता हुआ नजर आ रहा था एक बार फिर से वापस पटरी पर आ सकता है। हालांकि पुरजोर कोशिश की जा रही है, आत्मनिर्भर भारत हो रहा है और आत्मनिर्भर के जरिए लोगों को, कईयों को रोजगार भी मिला है, कई ऐसे भी जिन्हें नहीं मिल पाया, लेकिन धीरे धीरे सरकार की कोशिश है कि उन्हें रोजगार मिल सके। तो ऐसे में कोरोना ज्यादा ना बढ़े इसलिए आपको सावधान होने की बहुत ज्यादा जरूरत है। पारुल, देखिए दूसरा चरण अभी आने ही वाला है, कुछ कुछ दिन का समय बचा हुआ है और दूसरे चरण में बुजुर्गों को ये vaccine लगेगी। उसके बाद फिर जो नंबर आएगा वो जो नौजवान हैं उनका आएगा, बाकी जो लोग बचे हैं उनका आएगा। तो इससे ये कह सकते हैं कि पूरे देश को कवर कर लिया जाएगा, पूरे देश को कोरोना को जो टीका है लग जाएगा। हालांकि ये भी जानकारी मिल रही थी कि जो लोग बच जाएंगे, सर्वे किया जाएगा, जो लोग बच जाएंगे उनके घर घर जाकर vaccine लगाई जाएगी। कुछ राज्य ऐसे हैं जो ये भी कह चुकी है कि हम मुफ्त में अपने प्रदेश की जनता को कोरोना की vaccine लगवाएंगे। हालांकि इस पर अभी ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है, लेकिन कई राज्य ऐसा कह चुके हैं। लेकिन सवाल ये है कि जो vaccine है लोग क्या उसे लगवाएंगे, क्योंकि कई लोग सोशल मीडिया पर ये कह चुके हैं कि उन्हें Corona Vaccine पर विश्वास नहीं है, उन्हें विश्वास कैसे दिलाया जाए?
देखिए काजोल, ये बिल्कुल सही बात है कि लोगों को जो है वो विश्वास नहीं है, और वो इसीलिए नहीं है क्योंकि पहले चरण में जब फ्रंटलाइन वर्कर्स को vaccine लगी तो उसके बाद कई केस ऐसे सामने आए कि किसी की मौत हो गई या कि या फिर मौत ही नहीं, जब vaccine लगने की पहली डोज लगने के बाद ही वो कोरोना से संक्रमित हो गए।
हम्म।
तो ऐसे तमाम केस जब सामने आए तो लोगों के मन में भ्रम पैदा हो गया, लोगों के मन में डर पैदा हो गया। हालांकि सोशल मीडिया ही नहीं, अगर हम आम तौर पर देखें, अगर हम किसी से बात करते हैं vaccine को लेकर तो आपसी बातचीत में भी लोग यही कहते हैं हम तो अपनी बारी पर vaccine नहीं लगवाएंगे। वो क्यों?
हम्म।
वो इसलिए क्योंकि नहीं भाई, क्या पता, भरोसा नहीं है vaccine का, हो सकता है हमारी मौत हो जाए या हो सकता है vaccine लगवाने के बाद भी हम कोरोना से संक्रमित हो जाएं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। डॉक्टर्स ने बहुत ही उस पर जो है सोच समझ का विचार करके vaccine बनाई है और इसे जो है पूरी समझदारी के साथ बनाई गई है और ऐसा नहीं है कि vaccine लगवाएंगे तो आपकी मौत हो सकती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल पारुल, और देखा जाए तो लोगों का डरना लाजमी है।
जरूर
देखिए एक vaccine आई है और इसके स्ट्रेन भी नए नए आ रहे हैं, तो ये उन स्ट्रेनों पर कारगर होगी या नहीं होगी, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है।
लेकिन सबसे पहले हम अपने दर्शकों को यही कह रहे हैं पारुल की सावधानी बेहद ज़रूरी है। आप सावधान रहिए, कोरोना के जो प्रोटोकॉल्स हैं उनका पालन ज़रूर करिए। देखिए, अगर आपकी बारी दूसरे चरण में आ रही है, अगर आप कोरोना की vaccine लगवाने जा रहे हैं तो अच्छे से अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए और वहां पर आपकी देखरेख के लिए डॉक्टर होंगे। देखिए, पहले डॉक्टरों ने कहा है कि आधे घंटे तक आपको हम अपने देखरेख में रखेंगे। अगर कुछ भी चक्कर आते हैं, सर दर्द होता है, कुछ भी ऐसा फीवर वीवर होता है तो हम आपकी देखरेख करेंगे। तो ऐसे में आपको घबराने की जरूरत नहीं है, डॉक्टर तत्काल आपका इलाज करेंगे अगर आपको कुछ भी जरा सा भी किसी भी चीज़ के लक्षण दिखते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको सावधान रहने की जरूरत है। भीड़ भाड़ वाले इलाके में अगर आप जा रहे हैं तो मास्क जरूर लगाइए, हाथों को सैनिटाइज करते रहिए, सैनिटाइजर अपने साथ रखिए। दूसरा, बुजुर्गों का ख्याल रखना बेहद जरूरी है क्योंकि जो दूसरा चरण है वो बुजुर्गों के लिए है। तो ऐसे में बुजुर्गों का ध्यान रखना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि उनकी इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, वो इतनी स्ट्रांग नहीं होती है, तो उनकी इम्यूनिटी पर भी खास आप ध्यान रखिए, बच्चों पर खास ध्यान रखिए। और Newz World India लगातार आपसे अपील कर रहा है कि कोरोना अभी गया नहीं है, इसलिए सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए और आपकी बारी अगर दूसरे चरण में आती है तो उससे पहले आप तैयार रहिए। इसी उम्मीद के साथ आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए आप Newz World India लगातार देखते रहिए।